So hello everyone, start करते हैं आज का वीडियो। स्वागत है आप सबका आज के वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक अपॉर्चुनिटी के बारे में, और ये अपॉर्चुनिटी थोड़ा अलग सा भी होने वाला है क्योंकि इस अपॉर्चुनिटी में एक फंडामेंटली काफ़ी अच्छा, काफ़ी अच्छी चीज़ नज़र आई है जिसके वजह से ये अपॉर्चुनिटी और भी स्ट्रांग बन करके आता है। मैं आपको बताऊंगा क्या, एक एक करके सारी चीज़ें बताऊंगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आ, सबसे पहले लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस करके ऑल पे सेट कर दो ताकि आपको अपडेट्स लगातार रेगुलर बेसिस पे मिलते रहे। इस वीडियो में बात करने वाले हैं APL Apollo Tubes के बारे में। मैं जस्ट इसको एक थोड़ा जूम कर लेता हूं ताकि आपको सही से दिख जाए। Okay, so APL Apollo Tubes के बारे में हम बात करने वाले हैं। मार्केट कैप के बारे में बात करें तो मैंने लिख भी दिया था कि एक लार्ज कैप कंपनी है। 43,000 करोड़ का मार्केट कैप, मैं इसे लार्ज कैप ही बोलूँगा। अगर बात करें प्राइस की तो 1573 का प्राइस है। सबसे पहले बात करते हैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में कि इसका रिजल्ट कैसा आया हुआ है। सेल्स अगर आप देखोगे 17% से सेल्स ग्रो किया है, 3969 से, जो भी नंबर है वो करोड़ में है, तो 3969 से बढ़ करके ये 4630 पे आ चुका है। 17% का ग्रोथ डिसेंट है, बहुत अच्छा है, मुझे तो अच्छा लगा। अगर आप जून से कंपेयर करोगे तो यहाँ पे जून में से भी फोर, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड से बढ़ करके 4600 के आसपास आ चुका है। तो सेल्स ग्रोथ तो है, अच्छा है। अगर आप EBITD के बारे में बात करोगे 232, उसके बाद बढ़ करके 325 हो चुका है। 40% का यहाँ पे जंप है, बहुत अच्छा है। 40% is a very good number actually. और मार्केट कैप आप देख करके इस चीज़ को आ, मतलब थोड़ा सोचो कि 40% और 43,000 करोड़ का मार्केट कैप है। अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर, जैसे ये ईयर ऑन ईयर बेसिस के नंबर्स हैं, डिफरेंसेस का जो परसेंटेज निकाला हुआ है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी देखोगे 307 से 325 इंक्रीज हुआ है। नेट प्रॉफिट अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे 35% का जंप है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नेट प्रॉफिट पे, 150 से बढ़ करके 203 हो चुका है। अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी देखोगे तो 194 से बढ़ करके 203 हो चुका है। मतलब सेल्स, नेट प्रॉफिट और ईपीएस अगर आप देखोगे 22% का ईपीएस में ग्रोथ है। छः रुपये का ईपीएस था, 7.32 का ईपीएस हो चुका है। अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी देखोगे तो 6.98, मतलब लगभग सात रुपये का ईपीएस था जो अभी 7.32 का हो चुका है। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ, सेल्स इंक्रीज हुआ, नेट प्रॉफिट इंक्रीज हुआ, ईपीएस इंक्रीज हुआ, EBITD जो कह लो इंक्रीज हुआ। तो जितनी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है सभी चीज़ें इंक्रीज हुई है। एंड ऐसा नहीं है कि 1% 2% से इंक्रीज हुई है, अच्छे नंबर से इंक्रीज हुई है। सेल्स 17% फिर भी मैं कहूँगा अच्छा नंबर है, लेकिन नेट प्रॉफिट में 35% का jump which is very good. और <clears throat> सॉरी, और यहाँ पे आपको मार्केट कैप भी देखना है कि 43,000 करोड़ का मार्केट कैप है। ये कोई 2,000, 3,000, 10,000 करोड़ का मार्केट कैप नहीं है कि आप कह दोगे कि यार 35% का ग्रोथ इज़ वेरी ईजी करके। तो मुझे तो ये डिसेंट लगा, काफ़ी अच्छा लगा। अब यहाँ पे एक और बात यह है कि जो इसका जो एक्सपेक्टेशन था, बात को समझना, इसका जो एक्सपेक्टेशन था नेट प्रॉफिट का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का, नेट प्रॉफिट का, वो था 222 करोड़ का, मतलब 222 करोड़ का जो है नेट प्रॉफिट आना चाहिए था, लेकिन आया कितना, 203 आया। और इसी वजह से यहाँ पे जो एस्टिमेट है वो मिस हो गया है और इसी वजह से कुछ हद तक एपीएल अपोलो जो है वो नेगेटिव ओपन हुआ था। मैं आपको दिखाऊंगा, नेगेटिव ओपन हुआ था ड्यूरिंग द मार्केट, काफ़ी गिर रहा था और उसके बाद मैंने थोड़ा वेट किया और उसके बाद वापस ये रिकवर हो गया। क्यों रिकवर हो गया? क्योंकि अब रिकवर नहीं भी होता तो भी कोई बात नहीं है, लेकिन हाँ नंबर्स अच्छे हैं, मुझे अच्छे लगे। अब मैंने पहले भी इस चीज़ को कहा हुआ है, अगर आप चैनल को पहले से फॉलो करते हो तो, कि क्वार्टरली रिजल्ट एस्टिमेट्स पे डिपेंडेंट नहीं होता है कि ब्रोकरेज, ब्रोकरेज हाउस ने क्या लगाया हुआ है एस्टिमेट, क्या एस्टिमेट है, कितना आया, ईपीएस का क्या है क्या नहीं है, इस पे डिपेंड नहीं करता है। आपको कैसा लग रहा है नंबर, इस पे डिपेंड करता है। ओवरऑल कंपनी को देखते हुए, मार्केट कैप को देखते हुए, पिछले परफॉर्मेंस को देखते हुए अभी का नंबर कैसा लग रहा है, ये डिपेंड करता है। तो यहाँ पे ऑब्वियसली मिस हुआ है एस्टिमेट, तो एस्टिमेट मिस हुआ है तो आपको लग रहा होगा यार ये तो ख़राब चीज़ है, बट मुझे रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे लगे। एंड अब चलते हैं थोड़ा सा इसके फंडामेंटल्स पे एक बार चलते हैं, थोड़ा नज़र घुमा लेंगे उधर। और यहाँ पे देख सकते हो, अगर मैं बात करूँ मार्केट कैप, अगेन देख लो 43,600 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। यहाँ पे भी वही था, थोड़ा ऊपर नीचे। अब यहाँ एक चीज़ मैं बता दूँ, हो सकता है थोड़ा नंबर आपको कहीं ना कहीं सेल्स का, प्रॉफिट का या ईपीएस का थोड़ा ऊपर नीचे मिल जाए, तो उसमें टेंशन करने वाली कोई बात नहीं है, ये थोड़ा सा होता है। बाकी स्टॉक पी अगर आप देखोगे 56.9 के, मतलब लगभग 57 के आसपास है। इंडस्ट्री पी लगभग 14 के आसपास है, तो स्टॉक स्लाइटली मैं कह सकता हूँ स्लाइटली प्राइस्ड इन है, थोड़ा सा ओवर वैल्यूड आप कह सकते हो हल्का सा, बट हाँ ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा पी हो चुका है एंड यहाँ से बढ़ना पॉसिबल नहीं है, बहुत ज़्यादा ही ओवर वैल्यूड नहीं हो चुका है, मुझे ऐसा लगता है। कंपनी क्या काम करती है? Company branded steel product manufacturer है, स्टील प्रोडक्ट्स बनाती है, अलग अलग तरह के पाइप्स हो गए, ट्यूब्स हो गए, ये सब चीज़ें कंपनी बनाती है। आप जा करके बिजनेस मॉडल देखना तो आपको समझ में आ जाएगा। अगर मैं थोड़ा सा इसके फंडामेंटल पे आगे बढ़ूँ तो यहाँ पे पाँच साल का पच्चीस परसेंट, तीन साल का अट्ठाईस परसेंट, टी टी एम का ट्वेंटी वन परसेंट का सेल्स ग्रोथ है, बहुत अच्छा सेल्स ग्रोथ है। अगर मैं प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे तीन साल का थर्टी नाइन परसेंट है, पाँच साल का थर्टी टू परसेंट है एंड टी टी एम का थर्टी सेवन परसेंट है। तो यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ भी काफ़ी अच्छा लगा मुझे, सेल्स ग्रोथ से ज़्यादा प्रॉफिट ग्रोथ है, इसका मतलब टॉप लाइन जो है टॉप लाइन से ज़्यादा बॉटम लाइन बढ़ता है। अगर आप यहाँ पे ईपीएस भी देखोगे तो यहाँ पे दो, तीन, दो, चार, छः, फिर नौ हुआ, फिर चौदह, चौबीस, तेईस, सत्ताईस, तो ईपीएस ग्रोथ भी रिसेंटली काफ़ी अच्छा आ रहा है। अगर आप आरओई देखोगे, रिटर्न ऑन इक्विटी, तो यहाँ पे जो है पहले तेईस चौबीस परसेंट का था, फिर छब्बीस हुआ, फिर चौबीस हुआ, तो आप मान सकते हो अप्रॉक्सीमेटली पच्चीस छब्बीस परसेंट का यहाँ पे आरओई निकल करके आ जाता है, which is very decent, very good, बहुत अच्छा लगा।
बैलेंस शीट देखोगे परफेक्ट बैलेंस शीट है, रिजर्व्स जो है लगभग बत्तीस सौ करोड़ के रिजर्व्स हैं, बोरिंग्स जो है हज़ार ग्यारह सौ करोड़ की बोरिंग्स है। उसमें भी अगर आप देखोगे डिस्ट्रीब्यूटेड है, आधे लॉन्ग टर्म में है, आधे शॉर्ट टर्म में है। मैं हमेशा कहता हूँ कि बोरिंग्स जो है कोई एक जगह पे कंसंट्रेटेड नहीं होना चाहिए, खासकर लॉन्ग टर्म में। शॉर्ट टर्म में थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए, लॉन्ग टर्म में थोड़ा कम होना चाहिए, इस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड होना चाहिए। यहाँ पे भी परफेक्टली 600-600 करोड़ के आसपास दोनों में डिस्ट्रीब्यूटेड है, साढ़े पाँच सौ करके। सी डब्ल्यू I P company थोड़ा बहुत करती है, तीन सौ साढ़े चार सौ करोड़ के आसपास का सी डब्ल्यू I P करती है। इन्वेस्टर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो प्रमोटर्स के पास यहाँ पे लगभग 29% के आसपास का होल्डिंग है, 29-30%। बट यहाँ पे मैं मेन बात ये कहता हूँ कि अगर प्रमोटर के पास शेयर होल्डिंग नहीं भी हो तो भी कोई डरने वाली बात नहीं है, पब्लिक के पास नहीं होना चाहिए होल्डिंग में, हमेशा ये चीज़ कहता हूँ। तो यहाँ पे क्या है देखो, प्रमोटर्स के पास 30% के अराउंड, एफ I S के पास भी लगभग 30% के अराउंड, डी I S के पास भी लगभग ट्वेल्व थर्टीन परसेंट के अराउंड, और बाकी कितने बचे, बाकी बचे उनतीस percent, twenty nine percent, twenty nine percent जो पब्लिक के पास है। पब्लिक में अगर आप एच नाइन को हटा दोगे, मतलब आप आठ परसेंट हटा दो, आठ या नौ परसेंट, चलो मैं थोड़ा नौ परसेंट मान चलता हूँ, नौ परसेंट हटा दो तो यहाँ पे जो है ट्वेंटी नाइन में से नाइन हटाओगे ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट जो है यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर के पास है। मैं हमेशा कहता हूँ रिटेल इन्वेस्टर के पास जितना कम होल्डिंग उतनी अच्छी बात। ट्वेंटी परसेंट मुझे डिसेंट लगता है, कम, कम लगता है मुझे holding, which is decent, which is very good. और शेयर होल्डिंग पैटर्न भी इसलिए मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ओवरऑल हमने क्या बात करा अभी तक, ओवरऑल बात करा, थोड़ा सा बिजनेस के बारे में बात करा, वैल्यूएशन के बारे में थोड़ा बात करा, पूरा फंडामेंटल हमने देखा, क्वार्टरली रिजल्ट हमने देखा, और अब वापस यहाँ पे आते हैं टेक्निकल्स पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो APL Apollo Tubes का टेक्निकल ओपन हो चुका है। और अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे क्या हुआ था, पहले तो थोड़ी गैप अप ओपनिंग हुई, ठीक है, यहाँ पे देखो गैप अप ओपनिंग हुई, और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ये ड्यूरिंग द मार्केट लगभग गैप अप से जहाँ पे ये ओपन हुआ वहाँ से लगभग 3.34% गिर चुका था जहाँ से ये ओपन हुआ। उसके बाद अभी जो है रिकवरी हो रही है एंड लगभग आप कह सकते हो आधा रिकवर हो चुका है, लगभग वन पॉइंट नाइन टू या दो परसेंट के आसपास ये अभी भी डाउन है। और अगर आप पिछले क्लोजिंग से देखोगे तो 1.21% जो है या 1.32% थोड़ा ऊपर नीचे हो रहा है, क्योंकि ड्यूरिंग मार्केट में वीडियो को बना रहा हूँ तो अभी डाउन है। और अगर आप देखोगे यहाँ पे जो है बाइंग आ रही है, मैं अभी से ही दिखा दूँ, मतलब अभी मार्केट खुले हुए ज़्यादा टाइम हुआ भी नहीं है, आधे घंटे 45 मिनट हुए हैं, और अभी से ही यहाँ पे जो है धीरे धीरे बाइंग आना स्टार्ट हो रहा है। आप अगर नीचे के वीक को देख पा रहे हो तो। अब ये जोन कितना इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताता हूँ। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो बार बार जो है पहले यहाँ पे रेजिस्टेंस आया था इसी जोन पे, और अब इसी जोन पे लगातार जो है सपोर्ट आ रहा है। एंड एक चीज़ ये भी है कि सपोर्ट जो है लगातार ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है, मतलब हाई एंड लोज का फॉर्मेशन हो रहा है। इसके साथ ही अगर आप देखोगे तो इसके नीचे एक बहुत इंपॉर्टेंट जोन है जो कि पहले रेजिस्टेंस का काम कर रहा था और अब सपोर्ट का काम कर रहा है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो आपको जोन दिख रहा है, पहले देखो रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस हुआ, दो बार रेजिस्टेंस हुआ, पहले और भी कुछ था क्या? नहीं, उसके पहले नहीं था। उसके बाद क्या हुआ, जैसे ही ब्रेक ब्रेकआउट आया, फिर सपोर्ट आया, सपोर्ट, दो सपोर्ट, तीन सपोर्ट आया, और उसके बाद अब जो है ये भी जोन है और ये भी एक लेवल है। तो इन दोनों के वजह से यहाँ से इसका नीचे आना बहुत ही मुश्किल है, मतलब बहुत ही आ, मुश्किल है यहाँ का ब्रेकडाउन आना और वापस से ये इस आ, जो सपोर्ट है ये सपोर्ट के जोन को ये ब्रेकडाउन करके वापस से नीचे आ जाए, क्योंकि दो चीज़ें हैं, एक तो ये सपोर्ट का जोन, दूसरा ये वाला ट्रेंड लाइन, तो इसके वजह से बहुत मुश्किल है। एंड अभी ये इसी जगह पे अवेलेबल है, तो अपॉर्चुनिटी काफ़ी अच्छी बनती है और काफ़ी अच्छा मोमेंटम भी आ सकता है। आप देखो जब जब यहाँ से गया तब तब एक अच्छी मोमेंटम इसने दी है, आप देख सकते हो जब जब सपोर्ट आया हुआ है, तो वो चीज़ है। और ठीक है यार, अब इन्हीं के साथ एंड करते हैं वीडियो को। एक सवाल ये भी आता है कि यार अगर ब्रेकडाउन हो गया तो हम क्या करेंगे, फिर क्या होने वाला है? तो आप टेंशन मत लो, आप सब्सक्राइब करके रखो चैनल को, मैं जो है आगे अपडेट कर दूंगा आगे जो भी होगा। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, किसी भी तरह का कॉल टिप रिकमेंडेशन नहीं है। और आ, मैं अगर बताऊं पर्सनल अपना व्यू पॉइंट, तो मुझे ये एवरेजिंग के लिए ये लेवल बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छा लेवल एवरेजिंग के लिए मुझे लगता है। अगेन कोई रिकमेंडेशन नहीं है एज यूजुअल। और फ्रेश बाइंग के लिए क्यों नहीं, क्योंकि मुझे ये स्लाइटली, जैसे मैंने कहा कि स्टॉक स्लाइटली ओवर वैल्यूड होने की तरफ अब जा रहा है, तो इसी वजह से जो है फ्रेश बाइंग मुझे अगर मेरी बात करूँ तो मैं कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। बट हाँ, अगर मैं कंपेयर करूँ तो एवरेजिंग के केस में मुझे ये ज़्यादा अच्छा लेवल लगता है। एंड हाँ, कोई ऐसा नहीं है कि आप फ्रेश बाइंग मैं नहीं कर सकता या नहीं हो सकता, जो आपकी मर्ज़ी आप कर सकते हो, आपको अपने हिसाब से चलना है, बस अपने एनालिसिस को देखते हुए आपको चलना है, खुद का एनालिसिस करो और आपको जो सही लगे वो करो। और इसी के साथ एंड करते हैं वीडियो को। अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से ऑल कर, ऑल पे सेट करना, नहीं तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं था। जय हिंद एंड thanks for watching.